Hello friends, jet Airways से जुड़ी हुई एक अभी अभी बहुत ही बड़ी खबर आ रही है, जिसके अनुसार jet airways की अगली सुनवाई अब 8 फरवरी को होने वाली है। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर jet airways का मामला आज NCLT में सुना जाना था, लेकिन कुछ कारणों के कारण यहाँ पर jet airways के ऊपर जो NCLT जो सुनवाई करने वाली थी उसने अभी अगली डेट दे दी है, यानी कि अब 8 फरवरी को jet airways के ऊपर फाइनल डिसीजन आने वाला है। अभी 8 फरवरी को अभी फाइनल डिसीजन आएगा या फिर नहीं आएगा, इसके ऊपर भी कुछ भी अभी कंफर्म जानकारी नहीं है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि jet airways को लेकर जो NCLT डिले कर रही है अपनी फाइनल डिसीजन देने में, उसके कारण यहाँ पर jet airways को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने वाला है। आपको यहाँ पर पता ही होगा कि हर airlines कंपनी को अपनी उड़ानों को ऑपरेट करने के लिए उसको स्लॉट्स की ज़रूरत होती है। यहाँ पर jet airways के जितने भी स्लॉट्स हैं वो इस समय दूसरी airlines कंपनी के पास पड़े हुए हैं। जैसे ही jet airways को लेकर डिसीजन आए उसके बाद ही इन airlines कंपनियों से ये स्लॉट jet airways को मिल पाएगा और jet airways अपने समर शेड्यूल की उड़ानों को ऑपरेट कर सकती है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना चाहेंगे कि समर शेड्यूल की उड़ानें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है jet airways के लिए, क्योंकि jet airways को अगर अभी जल्दी डिसीजन मिल जाता उसके बाद ही jet airways समर शेड्यूल की उड़ानों को ऑपरेट कर सकती थी। यदि यहाँ पर थोड़ा और डिले हो रहा है तो अब आप समझ जाइए कि jet airways को उड़ान भरने में छः महीने और लग सकते हैं, यानी कि jet airways अब समर में ना उड़ के अभी मतलब आप समझ जाइए कि अक्टूबर नवंबर दिसंबर में अपनी उड़ानों को ऑपरेट करेगी। इसका सीधा सीधा आप समझ जाइए कि jet airways से जितने भी एम्प्लॉई हैं जो जिनको jet airways में नौकरी मिल सकती है उन सभी लोगों को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि NCLT जो कि jet airways को लेकर अपना फाइनल डिसीजन दे सकती है, उसको यहाँ पर मौजूदा हालात की स्थिति को समझना चाहिए कि jet airways कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इस समय एम्प्लॉइयों के लिए, देश के लिए। इससे हज़ारों लोगों की नौकरियां जुड़ी हुई है। जैसे ही यहाँ पर NCLT डिसीजन देती है उसके बाद ही यहाँ पर jet airways अपनी उड़ानों को ऑपरेट कर सकती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के वीडियो में यही बताना था कि jet airways का उड़ना इस समय और ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है और आपको पता ही होगा कि jet airways का शेयर जो इस समय काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा था, अब रोज़ाना बेसिस पर jet airways के शेयर प्राइस में भी गिरावट देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही रखते हैं। देखते हैं कि 8 फरवरी को jet airways को लेकर अब क्या डिसीजन आता है। अब jet airways को लेकर धीरे धीरे उम्मीदें और कम होती जा रही हैं। हो सकता है jet airways अपनी उड़ानों को ऑपरेट करे, लेकिन क्या फ़ायदा अगर jet airways को उड़ान भरने में एक साल और लग जाता है तो। तो फ्रेंड्स वीडियो ख़त्म करते हैं और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।